नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार पधारे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, क्योंकि आंगनवाड़ी माताओं बहनों आपको पता है कि इस चैनल के माध्यम से आपको रोजाना आंगनवाड़ी से संबंधित और आंगनवाड़ी आशा कार्यकर्ताओं से जुड़ी जो भी लेटेस्ट खबरों की अपडेट आती है उसकी अपडेट आपको सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से मिलती रहती है। और फ्रेंड्स, आपको और बात बता देता हूँ कि इस चैनल पर आंगनवाड़ी के अलावा भी जो भी शिक्षा विभाग से जुड़ी, संविदा कर्मियों से जुड़ी देश विदेश की तमाम खबरों की भी अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। तो फ्रेंड्स, आज हो चुकी है 13 जून 2019। आज के प्रमुख आंगनवाड़ी आशा सहयोगिनी से जुड़ी प्रमुख खबरों की अपडेट आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो प्लीज़ दोस्तों, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि बिना स्किप के इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, क्योंकि फ्रेंड्स आज की जो प्रमुख आंगनवाड़ी से जुड़ी खबरों की अपडेट है और कल जो गतिविधियां आयोजित की गई थी आंगनवाड़ी केंद्रों में, उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, बढ़ते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट के पहली खबर की ओर। दोस्तों आप देख सकते हो पहली खबर आप पंजाब कपूरथला से हैं। बहुत ही बड़ी लेटेस्ट खबर है कि आंगनवाड़ी कर्मचारी यूनियन ने दी है संघर्ष की चेतावनी। आप देख सकते हो ये 13 जून 2019 की फ्रेंड्स ये न्यूज़ है, बहुत ही बड़ी खबर है पंजाब से जुड़ी हुई कि ऑल पंजाब आंगनवाड़ी कर्मचारी यूनियन की ब्लॉक प्रधान विमला देवी ने कहा है कि ऑल पंजाब आंगनवाड़ी कर्मचारी यूनियन की प्रदेश कमेटी के फैसले पर पंजाब भर में 14 जून को पंजाब सरकार के नाम मांग पत्र दिए जाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि ऑल पंजाब आंगनवाड़ी कर्मचारी यूनियन के द्वारा 14 जून को एक मांग पत्र दिए जाएंगे और उन्होंने चेतावनी दी है कि यदि हेल्परों व वर्करों को बढ़ाए हुए पूरे पैसे क्रमवार हेल्परों को पंद्रह सौ रुपये व वर्करों को सात सौ पचास रुपये न दिए गए तो संघर्ष करेंगे। बिमला देवी ने कहा है कि आठ माह पहले केंद्र सरकार ने वर्करों का पंद्रह सौ रुपये व हेल्परों को मानदेय में सात सौ पचास रुपये बढ़ाया था, परंतु पंजाब सरकार ने पूरे पैसे नहीं देने की जगह नौ सौ रुपये व चार सौ पचास रुपये वाला नोटिफिकेशन जारी किया है, जो कि संगठन को मजबूर नहीं है। और उन्होंने कहा है कि सरकार वर्करों व हेल्परों की सभी मांगों को माने। विमला देवी ने कहा है कि यदि 6 जुलाई को कैबिनेट मंत्री अरुणा चौधरी की कोठी के आगे भूख हड़ताल की जाएंगी। उन्होंने वर्करों को अपील भी की है कि यूनियन की ओर से किए जा रहे संघर्ष में उनका सहयोग करें। और इस अवसर पर आरती शर्मा, रंजनी शर्मा, महेश कुमारी, मीना कुमारी, बलवीर कौर, पूनम व अन्य आंगनवाड़ी कर्मचारी इस मौके पर उपस्थित भी रहे। तो दोस्तों ये न्यूज़ थी पंजाब के दोस्तों पंजाब से जुड़ी हुई कि आंगनवाड़ी कर्मचारी यूनियन ने दी है संघर्ष की चेतावनी। अगर दोस्तों जो केंद्र सरकार के द्वारा आंगनवाड़ी वर्करों व हेल्परों के मानदेय में क्रमशः पंद्रह सौ व नौ सात सौ पचास रुपये की बढ़ोतरी की गई थी, वो बढ़ा हुआ मानदेय अभी तक इनको नहीं मिला है। ये मानदेय उनको जल्द मिलने के लिए चौदह जून को पंजाब सरकार के नाम पर सौंपेंगे एक मांग पत्र, और इस मांग पत्र के द्वारा उनकी मांगों का आश्वासन के द्वारा पूरा नहीं किया गया तो अगले जुलाई में ही इनके द्वारा बड़ा संघर्ष किया जाएगा, नहीं कि बड़ी हड़ताल भी की जाएंगी।
बढ़ते अगली खबर अगली खबर आप देख सकते हो उत्तर प्रदेश रामपुर से जागरण ऑनलाइन न्यूज़ पेपर उसी के माध्यम से मैं मिली है। होलिका दहन स्थल पर आंगनवाड़ी केंद्र के निर्माण को लेकर हंगामा। ये दोस्तों 12 जून की है, लेकिन फ्रेंड्स आपको पता है कि हमारा चैनल आंगनवाड़ी से जुड़ा हुआ है, इसलिए आपको प्रत्येक आंगनवाड़ी से जुड़ी खबर देना हमारा बहुत ही बड़ा कर्तव्य है। होलिका दहन स्थल पर आंगनवाड़ी केंद्र का निर्माण करने से क्षुब्ध ग्रामीणों ने प्रधान व ग्राम पंचायत अधिकारी के खिलाफ प्रदर्शन व नारेबाजी कर उप जिलाधिकारी को ज्ञापन भी सौंप अन्य स्थान पर केंद्र का निर्माण कराने की मांग की है। बुधवार को गांव पुसवाड़ा का मंजरा गांव गंगावाला के दर्जन भर से अधिक ग्रामीण तहसील पहुंचे और ग्राम प्रधान व पंचायत अधिकारी के खिलाफ नारेबाजी एवं प्रदर्शन कर उप जिलाधिकारी डॉक्टर राजेश कुमार को ज्ञापन सौंप कर अवगत कराया गया कि गांव में वर्षों पुराना होलिका दहन स्थल है। ग्रामीण लगभग सत्तर वर्ष से इसी स्थल पर होलिका दहन करते आ रहे हैं। कई वर्षों से नवमी का मेला भी यहीं लगता है। प्रधान व पंचायत अधिकारी होलिका दहन स्थल पर आंगनवाड़ी केंद्र का निर्माण कराना चाहते हैं, जिसके चलते ग्रामीणों ने रोष व्याप्त किया है। और नेक्स्ट न्यूज़ आप देख सकते हो झारखंड साहिबगंज के दोस्तों जागरण से हमें मिली है कि स्कूलों व आंगनवाड़ियों में बनाए पोषण वाटिकाएं। ये भी दोस्तों न्यूज़ आप देख सकते हो बारह जून की है, लेकिन दोस्तों आपको पता है कि आंगनवाड़ी से जुड़ी खबरों की अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिलती रहती है। उप विकास आयुक्त नैन्सी सहारा ने मंगलवार को विकास भवन के सभागार में जिले के सभी सीडीपीओ एवं स्कूलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक की और इसमें स्कूलों व आंगनवाड़ियों में पोषण वाटिका निर्माण को लेकर चर्चा भी की गई है। इसमें जिला कृषि विज्ञान केंद्र की महिला वैज्ञानिक डॉक्टर माया कुमारी, जिला समाज कल्याण पदाधिकारी विनीता कुमारी मौजूद भी थी और डीडीसी ने आंगनवाड़ी केंद्र एवं स्कूल की खाली पड़ी जमीन पर पोषण वाटिका का निर्माण करने पर बल दिया गया है और कहा है कि इससे जहां कम जमीन पर बेहतर सब्जी की खेती कर स्कूल व आंगनवाड़ी में बेहतर सब्जी उपजा कर खाने से इसका लाभ मिलेगा, बाजार से बासी सब्जी खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और नेक्स्ट खबर आप देख सकते हो दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर है कि आंगनवाड़ी पाठशाला कंटाल में बांटे परिंदे। ये दोस्तों न्यूज़ आप देख सकते हो भास्कर ऑनलाइन न्यूज़ पेपर उसी के माध्यम से हमें मिली है। भीषण गर्मी, बेजुबान पक्षियों के लिए पानी और दाने की व्यवस्था को लेकर दैनिक भास्कर के दैनिक भास्कर की ओर से चलाए जा रहे अभियान के तहत मंगलवार को जीवन दया फाउंडेशन और महावीर इंटरनेशनल शाखा नौगामा की ओर से आंगनवाड़ी पाठशाला कंटाल में परिंदे बांटे गए हैं। वक्ताओं ने कहा है कि हम सबको मिलकर जहां पर पक्षियों का बसेरा रहता है उन स्थानों को चिन्हित कर बेजुबान पक्षियों के लिए पानी की व्यवस्था करनी भी चाहिए। और नेक्स्ट खबर आप देख सकते हो कि ग्रामीणों ने कहा आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को हटाया जाए। ये दोस्तों न्यूज़ आप देख सकते हो भानु प्रतापपुर की है और दैनिक भास्कर न्यूज़ है उसी के माध्यम से हमें मिली है। ग्राम मरदेल के ग्रामीणों ने 10 जून को एसडीएम कार्यालय पहुंचकर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को हटाने की मांग की है। ग्राम पंचायत ईरा गांव के आश्रित ग्राम मरदेल में स्थित आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को आंगनवाड़ी में सही ड्यूटी नहीं करने का आरोप भी ग्रामीणों ने लगाया है। तो दोस्तों ये न्यूज़ देख सकते हो भानु प्रतापपुर की है।
कि ग्रामीणों ने कहा है कि कार्यकर्ता को हटाने के लिए कई बार महिला एवं बाल विकास कार्यालय एवं मुख्यालय कार्यपालन अधिकारी को आवेदन भी किया था, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इसके चलते एसडीएम को आवेदन किया गया। इस दौरान सरपंच गेदलाल हिड़को, उप सरपंच राम सिंह कल्लो, रामसराय कल्लो, गणेश्वरी कल्लो, राजकुमारी नरसिंह, जयाबाई, लक्ष्मी जेटूराम आदि अनेक गांव के लोग इस मौके पर उपस्थित भी रहे हैं। और अगली खबर आप देख सकते हो कि आंगनवाड़ी सेविका को जलाकर मार डाला प्राथमिकी। ये दोस्तों न्यूज़ आप देख सकते हो भगवानपुरा हाट के सिवान थाना क्षेत्र के सरसराव गांव में एक आंगनवाड़ी सेविका को उसके ससुराल वालों द्वारा मारपीट कर जलाकर मार डालने का मामला प्रकाश में आया है। मृतका के पिता ने बुधवार को थाने में आवेदन देकर ससुराल वालों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग की है। सारण जिले के मसरक थाना क्षेत्र के बहुआरा निवासी शत्रुघ्न प्रसाद उर्फ रामेश्वर प्रसाद ने थाने में आवेदन देकर कहा है कि उनकी पुत्री पूनम कुमारी की शादी 25 फरवरी 2007 में भगवानपुर थाना क्षेत्र के सहसराव गांव निवासी राजेंद्र पटेल के पुत्र मुन्ना पटेल के साथ की गई थी। वो मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता सेविका पद पर कार्यरत थी। उसके बाद से दहेज को लेकर कई बार मारपीट करने की भी पंचायती हुई थी। इसमें विवाद को लेकर हल किया गया और मृतका को दो बेटियां हैं, क्रमशः मनीषा कुमारी 10 साल की हैं और चंदा कुमारी 7 वर्ष की हैं। दामाद मुन्ना पटेल असम में व्यवसाय करता है। 11 जून को सूचना मिली कि मेरी बेटी की तबीयत अत्यधिक खराब है। जब बेटा लड़का सूचना पाकर ससुराल पहुंचा तो देखा कि घर में ताला लगा था और तथा दोनों बच्चियां मनीषा तथा चंदा घर के बाहर बैठकर रो रही थी। दोनों ने बताया कि दादा दादी तथा चाचा ने मां के साथ मारपीट कर केरोसिन डालकर आग लगाकर जला दिया है। तो दोस्तों ये देख सकते हो आप, बहुत ही बड़ी दुर्घटना वाली घटना है कि थाना क्षेत्र के सहसरा गांव में एक आंगनवाड़ी सेविका को उसके ससुराल वालों द्वारा मारपीट कर जलाकर मार डाला। और नेक्स्ट न्यूज़ आप देख सकते हो नई दुनिया ऑनलाइन न्यूज़पेपर उसी के माध्यम से हमें मिली है। फ्यूचर करियर के लिए बहुत ही बड़ी खबर है। W C D Mysore anganwadi requirement 2019 आंगनवाड़ी में 150 से ज़्यादा वैकेंसी, 8वीं व 10वीं पास करे आवेदन। ये दोस्तों न्यूज़ आप देख सकते हो, बहुत ही बड़ी खबर है कि महिला और बाल विकास विभाग मैसूर कर्नाटक सरकार ने आंगनवाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका हेल्परों की पदों की भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं और योग्य उम्मीदवार 2 जुलाई 2019 को या उससे पहले आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से आवेदन कर सकता है। और दोस्तों इस वैकेंसी में कुल पद एक सौ चौपन है और पद के नाम दो दे रखे हैं। आप देख सकते हो आंगनवाड़ी वर्कर और आंगनवाड़ी हेल्पर। आंगनवाड़ी वर्कर के लिए 17 पद है और आंगनवाड़ी हेल्पर के लिए एक सौ सैंतीस पद स्वीकृत किए गए हैं। और इसके लिए शैक्षणिक योग्यता भी दे रखी है। आंगनवाड़ी वर्कर के लिए किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से 10वीं पास अनिवार्य है और आंगनवाड़ी हेल्पर के किसी भी संस्था के द्वारा 8वीं पास होना अनिवार्य है, तभी वो इस वैकेंसी में आवेदन कर सकती हैं। और आयु सीमा भी निर्धारित की गई है 18 से 35 वर्ष के बीच में जो भी कर्मचारी हैं, जो भी महिलाएं शिक्षित महिलाएं 8वीं 10वीं पास हैं, वो इस वैकेंसी में आवेदन कर सकती हैं। और चयन प्रक्रिया लिखित परीक्षा के आधार पर होगा इसका चयन। और ऐसे करें आवेदन दोस्तों डब्ल्यू सी डी मैसूर अधिकारी की वेबसाइट के जरिए 2 जुलाई 2019 तक आवेदन कर सकते हो। और इसके अलावा भी जो भी इससे जुड़ी लेटेस्ट खबर आएगी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। और नेक्स्ट खबर आप देख सकते हो स्मृति ने असम के समाज कल्याण विभाग के कामकाज पर जताई है नाखुशी। ये दोस्तों न्यूज़ बहुत ही बड़ी खबर है कि महिला एवं बाल विकास मंत्री, केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने महिलाओं और बच्चों में कुपोषण से संबंधित समाधानों पर चर्चा करने के लिए आज मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल के साथ यहाँ बैठक की है। सूत्रों के अनुसार स्मृति ने राज्य के समाज कल्याण विभाग के कामकाज पर असंतुष्टि भी जताई है। प्रधानमंत्री की दो महत्वाकांक्षी योजनाएं पोषण और मातृत्व वंदना का कामकाज राज्य में सिर्फ पाँच प्रतिशत ही हुआ है। बैठक में राज्य की समाज कल्याण मंत्री प्रमिला रानी ब्रह्म ने अपने विभाग के अधिकारियों के साथ उपस्थित भी थी और उन्होंने कहा कि चुनाव के चलते योजनाओं को लागू करने में देरी हुई है। इस पर स्मृति ने विभाग के अधिकारियों को पूछा कि योजनाओं को लागू करने में उन्हें कितना वक्त लगेगा। इस पर अधिकारियों ने कहा है कि उन्हें ढाई दो ढाई महीने की जरूरत पड़ेगी। तब स्मृति ने अधिकारियों को कहा कि मैं आप लोगों को ग्यारह महीने का वक्त देती हूँ, इन योजनाओं को पूरी तरह से लागू कर दिया जाए। तो दोस्तों ये थी पूरी न्यूज़ आज की प्रमुख आंगनवाड़ी से जुड़ी लेटेस्ट खबरों की अपडेट। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को जल्द से जल्द लाइक कर दीजिएगा और लाइक करने के बाद इस वीडियो को अपने आंगनवाड़ी बहनों व दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, जिससे कि उनको भी आंगनवाड़ी से जुड़ी लेटेस्ट खबरों की अपडेट जो आज तेरह जून दो हज़ार उन्नीस की है उसकी अपडेट, उसकी पूरी जानकारी उनको भी इस वीडियो के माध्यम से मिलती रहे। और इसी तरह अगर वो आंगनवाड़ी से संबंधित लेटेस्ट खबरों की अपडेट पाने के लिए प्लीज़ दोस्तों वीडियो के जस्ट नीचे एक लाल रंग का बटन होगा, उसे प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को भी इनेबल कर दीजिए, जिससे कि आपको आने वाली हर एक लेटेस्ट खबर की अपडेट एक नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहेंगी। और अंत में फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे इस वीडियो को देखने के लिए, आपने अपना कीमती टाइम निकाला। भगवान करे आपका दिन बहुत ही बहुत शुभ हो। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat। Thanks for you watching my video.